अस्सलाम वालेकुम। Fiverr के गिग के टाइटल की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि गिग का टाइटल गिग को रैंक करने में भी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है और जब भी कोई क्लाइंट आपके गिग को देखता है तो पहले वो आपके गिग का इमेज देखता है और फिर आपके गिग का टाइटल पढ़ता है। और अगर क्लाइंट को आपका गिग पसंद आए तो फिर ही क्लाइंट आपके गिग पे क्लिक करता है और फिर ही आपको ऑर्डर मिल सकता है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपने अपने Fiverr के गिग का टाइटल रखना है और कैसे आपने इस टाइटल को पूरे गिग में यूज़ करना है, जिससे आपका Fiverr का गिग जो है वो रैंक करेगा और आपको ज़्यादा ऑर्डर्स मिलेंगे। आप चाहे कोई भी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो Fiverr पे और किसी भी कैटेगरी से रिलेटेड आपके गिग्स हों Fiverr पे, अगर आप ये स्ट्रेटजी यूज़ करेंगे तो आपका Fiverr का गिग जो होगा वो रैंक करेगा और आपको ज़्यादा ऑर्डर्स मिलेंगे। तो अभी लैपटॉप स्क्रीन पे चलते हैं और आपको दिखाता हूं कि क्या चेंजेस करने हैं आपने अपने Fiverr के गिग के टाइटल में। मैंने पहले से ही एक गिग ओपन किया हुआ लैपटॉप पे और इस गिग का टाइटल भी बहुत अच्छा है, डिस्क्रिप्शन और टैग्स भी बहुत अच्छे हैं और इसीलिए ये गिग जो है काफ़ी ऊपर रैंक कर रहा है और इस पर काफ़ी ऑर्डर्स आ रहे हैं। ये गिग वैसे तो फ्लाई डिज़ाइन का है, लेकिन आप ये स्ट्रेटजी किसी भी गिग पे यूज़ कर सकते हैं और गिग को रैंक करके ऑर्डर्स हासिल कर सकते हैं। तो अभी लैपटॉप स्क्रीन पे चलते हैं और आपको दिखाता हूं कि कैसे आपने अपना टाइटल रखना है गिग का और अपने गिग को रैंक करके ऑर्डर्स लेने हैं।
तो मैंने ये गिग ओपन कर ली है और इसका पहले टाइटल देखते हैं। इसके टाइटल में I will design business flyer, one pager, booklet, media kit sheet, और ये इमेज भी इसका अच्छा लगा हुआ है। अब देखिए टाइटल में इसने जो वर्ड्स यूज़ किए हुए हैं वो है business flyer, one pager, booklet और मीडिया किट शीट। ये जो बंदा है ये सिर्फ फ्लायर डिज़ाइन का भी गिग बना सकता था, लेकिन इसने ये चार चीज़ें ऐड की हुई हैं। और इसका जो गिग है वो कई जगहों पे रैंक कर रहा है, बिजनेस फ्लायर वाली कैटेगरी में भी, वन पेजर की कैटेगरी में भी और बुकलेट की कैटेगरी में भी। और अगर आपका गिग एक की बजाय तीन चार जगहों पे रैंक कर रहा हो तो ऑब्वियसली फिर आपको ज़्यादा ऑर्डर्स मिलेंगे। और ये देखिए थर्टीन ऑर्डर्स इन क्यू हैं और थ्री नाइन्टी नाइन रिव्यूज़ हैं, लेकिन ऑर्डर्स बहुत ज़्यादा इनके क्यू में हैं। और देखिए ये जो इन्होंने वर्ड्स यूज़ किए हुए हैं टाइटल में, ये इन्होंने इधर डिस्क्रिप्शन में भी स्टार्टिंग में यूज़ किए हुए हैं, फ्लायर, वन पेजर और बुकलेट। अभी आपको दोबारा दिखाता हूँ, फ्लायर, वन पेजर और बुकलेट। और उसके बाद इन्होंने ये जो वर्ड्स इधर यूज़ किए हुए हैं और टाइटल में यूज़ किए हुए हैं, यही इन्होंने टैग्स में भी इधर यूज़ किए हुए हैं। अभी दिखाता हूँ आपको, ये देखिए वन पेजर, बिजनेस फ्लायर्स और बुकलेट, ये तीन कीवर्ड्स जो हैं इन्होंने प्रॉपरली यूज़ किए हुए हैं। और ये वाला गिग जो है आपको भी दिखाता हूँ कि तीन जगहों पे रैंक कर रहा है। फ्लायर को सर्च करते हैं पहले इधर नए टैब में, और देखते हैं कहाँ पे है ये गिग। ये देखें, ये गिग सेकंड लाइन में फोर्थ नंबर पे रैंक कर रहा है और फर्स्ट पेज है ये। देखिए ये गिग है। उसके बाद वन पेजर सर्च करता हूँ मैं, तो अब कोई अगर फ्लायर डिज़ाइन सर्च करेगा तो ये वाला गिग सेकंड लाइन में होगा फर्स्ट पेज पे। सपोज कोई और क्लाइंट जो है वो वन पेजर डिज़ाइन करवाना चाहता है तो उसको सर्च करता है, तो ये देखिए ये गिग फर्स्ट पेज पे फर्स्ट नंबर पे रैंक कर रहा है। और उसके बाद बुकलेट पे आ जाते हैं, बुकलेट सर्च कर लेते हैं हम। ये देखिए बुकलेट जो है इस कीवर्ड पे भी ये गिग फर्स्ट पेज पे और थर्ड नंबर पे रैंक कर रहा है। तो इस बंदे ने टाइटल बहुत आला लिखा हुआ है। इस टाइटल में इसने तीन चार जो कीवर्ड्स हैं इंपॉर्टेंट वो रखे हुए हैं और यही कीवर्ड्स इसने इधर डिस्क्रिप्शन में भी रखे हुए हैं, फ्लायर, वन पेजर, बुकलेट, और यही तीन कीवर्ड्स इसने टैग में भी ये देखें इधर रखे हुए हैं। तो आपने करना ये है कि टैग्स में भी और डिस्क्रिप्शन में भी वही कीवर्ड्स लिखने हैं जो आपने टाइटल में लिखने हैं। और टाइटल में आपने तीन चार सर्विसेज के बारे में बताना है। जैसे ये बंदा जो है ये graphic designer है, इधर से मैं आपको दिखाता हूँ, love to follow professionalism in my designing career. तो इसने डिज़ाइनिंग से रिलेटेड तीन चार सर्विसेज एक ही गिग में दे दी हैं और इसका जो गिग है तीन जगह पे रैंक कर रहा है सिर्फ एक गिग की वजह से। तो अगर आप वर्डप्रेस की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं तो आप वर्डप्रेस से रिलेटेड तीन सर्विसेज एक ही गिग में दे दें, और अगर आपकी कोई और सर्विस है तो भी आप इस तरह से कर सकते हैं कि एक ही गिग में तीन सर्विसेज सिमिलर टाइप की आप प्रोवाइड करें और इससे आपका गिग डिफरेंट जगहों पर रैंक करेगा। तो टाइटल आप थोड़ा सा लेंथी रख लें और इसमें सिमिलर टाइप की दो तीन या चार सर्विसेज रख लें और वही टैग्स जो आपने इधर यूज़ किए हैं, कीवर्ड्स जो इधर यूज़ किए हैं टाइटल में, वही आपने इधर डिस्क्रिप्शन में रखने हैं और इधर टैग्स में भी वही रखने हैं जैसे इसने रखे हुए हैं। तो ये अप्लाई करें, चाहे आप कोई भी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हों। तो ये सीन है, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं इसी तरह की freelancing और ऑनलाइन अर्निंग की वीडियोस बनाता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.